हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि कैसे आप काउंटर से कटाए हुए टिकट को मोबाइल से कैंसिल कर सकते हैं, कैसे आप रिफंड ले सकते हैं। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दूंगा। इसमें मैं आपको लाइव जो है इस टिकट को कैंसिल करके दिखाने वाला हूं, जो कि टिकट यहां पर कंफर्म टिकट है, यानी कि इस टिकट का आरएसी हो चुका है, लेकिन किसी कारणवश मैं नहीं जा पा रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं इस टिकट को कैंसिल करने वाला हूँ। तो मैं आपको कैंसिल करके इस वीडियो में लाइव दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, वीडियो को भी एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे कैंसिल करना है। फ्रेंड्स चलिए हम चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। यहाँ पर आपको कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और इसमें आपको वेबसाइट सर्च करनी है I R C T C dot co dot in, यानी कि IRCTC की ऑफिशियल वेबसाइट को आपको यहाँ पर सर्च करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने सर्च किया है I R C T C dot co dot in. इस वेबसाइट को आप सर्च करेंगे तो इस तरह से ओपन हो जाएगी वेबसाइट। यहाँ पर आपको जो तीन लाइन दिख रहे हैं उस पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको ट्रेन्स का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर ट्रेन्स का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपको नीचे दिखता है कैंसिल टिकट, इस पर आपको क्लिक करना है। कैंसिल टिकट पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद ई टिकट और काउंटर टिकट दो ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। तो आपको काउंटर टिकट पे क्लिक करना है। यदि आप काउंटर से टिकट कटाएं उसे कैंसिल करना चाहते हैं तो काउंटर टिकट पे क्लिक करेंगे। यदि आपने किसी जगह से कटवाया है, किसी दुकान से कटवाया है तो आप ई टिकट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद काउंटर टिकट कैंसिल करने के लिए आपको क्या क्या चीज़ें यहाँ पर डालनी होगी वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको जो इन्फॉर्मेशन दिख रही है, यहाँ पर आपको डालना होता है आपको अपना पीएनआर नंबर, जो कि आपके टिकट पे प्रिंट होता है, पीएनआर नंबर डालिए। तो यहाँ पर मैं पीएनआर नंबर, उसके बाद यहाँ पर आपको ट्रेन नंबर डालना होता है, उसके बाद जो कैप्चा है उसे आपको यहाँ पर इंटर करना होता है और उसके बाद ये टिक मार्क वाले बॉक्स को टिक कर देना है, पे आपको क्लिक कर देना है।
वाले बॉक्स पे क्लिक करने के बाद सबमिट।
जैसे आप सबमिट पे क्लिक कर देते हैं उसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जो कि कुछ इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर पेज जब ओपन होगा तो यहाँ पर आपको अपना डालना होता है। यहाँ पर मोबाइल नंबर जो आपने दिया होता है काउंटर टिकट कटवाते समय, उस पर आपको एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जिसे यहाँ पर आपको इंटर करना होता है। तो जो भी ओटीपी आपके नंबर पे गया है उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर कीजिए। तो चलिए यहाँ पर मैं ओटीपी इंटर करने के बाद सबमिट पे क्लिक करता हूँ। तो ओटीपी मैंने इंटर किया है और उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए ओटीपी मैंने डाल दिया है और सॉरी यहाँ पर गलती से ओटीपी जो है एक एक्स्ट्रा अंक इसमें चला गया है, तो इसको हम देख लेते हैं कि क्या मतलब ये ओटीपी मिसमैच हो जाएगा। तो हम फिर से ओटीपी डालेंगे और यहाँ पर सबमिट करते हैं। ओटीपी बिल्कुल आपको सही सही डालना है, तभी आपको नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा। तो चलिए ओटीपी मैंने सही सही डाल दिया है, अब हम नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर नेक्स्ट पेज पे आने के बाद आपको क्या करना होगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आपको कैंसिल करना है। तो ये जो टिकट है इसमें तीन व्यक्ति का टिकट है। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ये जो टिकट था उसमें तीन व्यक्ति का टिकट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर आपको सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे कि कहाँ से आपका टिकट है, कितना डेट में है, कितना टाइम पे है, कितना पैसा आपने इस टिकट को कटवाने के लिए दिया था, वो सभी जानकारी आपको इस जगह पर देखने को मिल जाएगी। तो ये सभी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर टिकट में जितने लोगों के नाम हैं वो तीनों लोगों के या चार जितने भी व्यक्ति है वो सबका नाम दिख जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जो है यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर देना होता है। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हैं सभी का नाम आप चेक कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करते हैं उसके बाद आपका देखिए यहाँ पर बताएगा कि क्या आप सच में कैंसिल करना चाहते हैं, तो आपको ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पे क्लिक कर देंगे उसके बाद आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट पे आपको एक मैसेज ऊपर दिख रहा है नोटिस कि आपका जो टिकट है वो कैंसिल हो चुका है और इसका जो यानी कि कैंसिलेशन वाला जो मैसेज है वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यानी जो मोबाइल नंबर आपने टिकट कटवाते वक्त दिया था उस पर सेंड कर दिया गया। फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना पैसा आपको रिफंड होगा, कितना पैसा आपका कटा है। तो इस केस में सत्रह सौ दस रुपये का टिकट था जिसमें से एक सौ अस्सी रुपये कट गया है, यानी कि साठ रुपये पर पैसेंजर कट कट गया है और पंद्रह सौ तीस रुपये जो है यहाँ पर रिटर्न हो जाएगा। तो ये जो पैसा है रिटर्न वाला ये आपको मिलेगा टिकट काउंटर से, जिस स्टेशन से आपका टिकट था, यानी कि जहाँ से आप ट्रेन पकड़ने वाले थे उस स्टेशन पर जाकर आप जो ओरिजिनल टिकट है उसे सबमिट कर देंगे और आप वहाँ से अपना रिफंड का अमाउंट ले सकते हैं। तो इस तरह से आप किसी भी काउंटर से कटाए गए टिकट को आसानी से कैंसिल कर सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आप लोग को हेल्पफुल लगा होगा। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, टिकट कैंसिल करने के बाद आपको उस स्टेशन से रिफंड ले लेना है ट्रेन खुलने से पहले। जी हाँ, ट्रेन जब आपका ट्रेन है उससे पहले ही आपको रिफंड ले लेना है उस स्टेशन से, तो आप इस बात का भी ध्यान रखेंगे। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि किसी को इस ऐसी जानकारी की ज़रूरत होगी तो उनको भी हेल्प हो जाएगा। और ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।